NEET परीक्षा में हुई धांधली का मामला दिन ब दिन तूल पकड़ता जा रहा है और इसके विरोध में देश भर में प्रदर्शन हो रहे हैं। राजस्थान की शिक्षा नगरी सीकर में भी छात्र इस धांधली को लेकर बेहद नाराज हैं। आइए जानते हैं कि इस विरोध प्रदर्शन में क्या हुआ और छात्रों की क्या मांगे हैं। आज सीकर में छात्रों ने मिलकर एनईटी परीक्षा में हुई धांधली को लेकर जोरदार विरोध प्रदर्शन किया। छात्र संगठन एस एफ आई के प्रदेश अध्यक्ष सुभाष जाखड़ ने कहा कि आए दिन भर्तियों में हो रही धांधलियों से छात्र बेहद नाराज हैं।
जा रहा है।
जो नीट दो हज़ार चौबीस मेडिकल की जो परीक्षा हुई थी, उस परीक्षा में बड़ी संख्या के अंदर धांधली हुई है, पेपर लीक हुआ है, पेपर लीक के सबूत है भारत सरकार के पास में, लेकिन वो लोग तारीख पे तारीख दे रहे हैं कि जांच करवा रहे हैं, आज हम उस एजेंसी से जांच करवा रहे हैं, आज उस एजेंसी से जांच करवा रहे हैं। और अभी दो दिन पहले अठारह तारीख को नेट का एग्जाम हुआ था, जिसके कोई पुख्ता सबूत नहीं है, लेकिन उन लोगों ने कहा कि हमारे नेट के अंदर हमें आशंका है कि इसका पेपर लीक हुआ है, इसलिए हम नेट के एग्जाम को रद्द करते हैं। जब नेट का उन्होंने आशंका जताते हुए पेपर रद्द किया है, तो एस एफ आई पूरे देश के अंदर, कल भी हम एन टी ए ऑफिस के बाहर और शिक्षा मंत्रालय के बाहर एस एफ आई ने दिल्ली के अंदर प्रदर्शन किया और भारत सरकार से मांग करते हैं कि जो नीट के हमारे विद्यार्थी हैं, छोटे भाई बहन हैं, उनके भविष्य को ध्यान में रखते हुए जो बड़े स्तर पर धांधली हुई है, इसके खिलाफ इस नीट एग्जाम को रद्द करना चाहिए, दोबारा से आयोजित करवाना चाहिए। इसी बात को लेकर हम लोगों ने प्रदर्शन किया है।
सीकर के छात्रों का कहना है कि उन्हें उनके मेहनत का फल मिलना चाहिए। अगर परीक्षा में धांधली होती है तो इसे रद्द कर देना चाहिए और निष्पक्ष तरीके से दोबारा परीक्षा कराई जानी चाहिए। यह सिर्फ छात्रों के भविष्य का सवाल नहीं है, बल्कि देश के भविष्य का भी सवाल है।
जो इतनी बड़ी धांधली भारत nta ने करी है, ये एक बहुत बड़ा स्टूडेंट्स के लिए बहुत नुकसान वाली बात है, क्योंकि स्टूडेंट्स इतनी मेहनत करते हैं, उसके बाद भी अगर उनकी रिजल्ट की एग्ज़ाम्स रद्द कर दी जाती है और फिर रिज़ल्ट अच्छा नहीं आता, तो जो स्टूडेंट्स एग्ज़ाम में जिनका सिलेक्शन नहीं होता है, साढ़े छः सौ नंबर लाने के बावजूद भी अगर स्टूडेंट्स का सिलेक्शन नहीं हो रहा है तो उन्हें बहुत दुख होता है। तो हमारा भारत सरकार से यही है कि इसलिए हमारा प्रदर्शन भी आज किया है कि वो nta को रद्द करे और ना नीट में होने वाली इस धांधली को ख़त्म करे।
local eighteen के लिए सीकर से राहुल मनोहर की रिपोर्ट।